हेलो दोस्तों, आज की वीडियो बताऊंगा किस तरीके से आप Facebook account kaise banaye, Facebook id kaise banaye, how to create Facebook account. Facebook पे न्यू अकाउंट को क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है facebook. देन आपको facebook के ऑफिशियल ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर दिया। इंस्टॉल कर देने के बाद आपको ओपन पे क्लिक करना है। जिसे आप ओपन पे क्लिक करोगे देन कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। facebook न्यू आईडी को बनाने के लिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन होता है क्रिएट न्यू अकाउंट, तो आपको क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करना है। जिसे आप क्रिएट न्यू अकाउंट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। Join Facebook, get started, I already have one account, तो आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। जिसे आप गेट स्टार्टेड पे क्लिक करोगे देन आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। What's your name, enter the name you use in real life, तो यहाँ पे अपना नेम एंटर कर लेना है, जिस भी नेम से आप facebook पे आईडी बनाना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे अपना नेम को एंटर कर लेता हूँ, जवाद अली। देन आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है नेक्स्ट, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जिसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा। देन आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा what's your birthday, set date, तो यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ को सेट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ आप कुछ भी दे सकते हो, जरूरी नहीं है कि रियल देना है, तो आप कुछ भी दे सकते हो। तो सबसे पहले आपको मंथ सेट करना है, तो मेरा मंथ है फरवरी, तो मैं यहाँ पे फरवरी को सेट कर लेता हूँ। ओके, देन आपको क्या करना है, डेट को सेट करना है। डेट होता है मेरा टेन, तो मैं यहाँ पे टेन को सेट कर लेता हूँ। डेट ऑफ बर्थ को सही से सेट कीजिएगा। देन आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ईयर वाला ऑप्शन मिलता है, ईयर में आप एटीन प्लस होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अपना ईयर को सेट कर लेता हूँ, टू थाउजेंड थ्री रख लिया हूँ। देन आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन होता है सेट, तो आपको सेट पे क्लिक करना है। जिसे आप सेट पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपका डेट ऑफ बर्थ शो कर जाएगा, ठीक है। देन आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको नेक्स्ट वाला ऑप्शन होता है, आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। देन आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा व्हाट्स योर जेंडर, तो यहाँ पे अपना जेंडर को सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं मेल हूँ, तो मैं यहाँ पे मेल पे टिक कर देता हूँ। तो आपको सर्कल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ये सिलेक्ट हो जाएगा। देन आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन होता है नेक्स्ट, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जिसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा। देन आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा what's your mobile number, allow Facebook to access your contact, तो अगर आप चाहें तो अलाउ कर सकते हो। अलाउ करने से आपका जो नंबर है जो आपने सेव किया होगा फ़ोन पे कॉन्टैक्ट्स, वो सब facebook के पास पहुंच जाएगा। अगर आप डिनाई कर दोगे तो नहीं जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक ऑप्शन होता है व्हाट्स योर मोबाइल नंबर, तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर देकर आईडी को बना सकते हो facebook पर, नहीं तो आप अपना facebook account को जीमेल से क्रिएट कर सकते हो। अगर आप जीमेल से क्रिएट करना चाहते हो तो यहाँ पे एक ऑप्शन होता है साइन अप विथ ईमेल, तो अभी मैं अपना आईडी को जीमेल से क्रिएट करके दिखाऊंगा। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ साइन अप विथ ईमेल। इसे आप साइन अप विथ ईमेल पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन आ जाएगा what's your email, enter the email, you can be contact, no one will see this on your profile. तो ये बोला है कि यहाँ पे आप अपना जीमेल आईडी को एंटर कर सकते हो और आपका जो जीमेल है वो किसी को देखने को नहीं मिल पाएगा, ठीक है, वो प्राइवेट रहेगा।
न्यू जीमेल आईडी को एंटर कर देने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है नेक्स्ट, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जिसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। देन आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा क्रिएट अ पासवर्ड, तो यहाँ पे आपको पासवर्ड क्रिएट करना है, जिस भी पासवर्ड से आप facebook पे लॉगिन करना चाहते हो। जस्ट डेमो दिखाने के लिए मैं यहाँ पे एक पासवर्ड एंटर कर लेता हूँ। पासवर्ड को एंटर कर देने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है नेक्स्ट, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जिसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। देन आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा save your login info, the login info for Jawad Ali, so you won't need to enter it next time you login. तो ये बोल रहा है कि अगर आप सेव पे क्लिक करोगे तो आपको नेक्स्ट टाइम पासवर्ड एंटर करने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो आपको सेव पे क्लिक करना है। जिसे आप सेव पे क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा agree to Facebook terms and policy, तो यहाँ पे आपको facebook का टर्म्स एंड पॉलिसी को अग्री कर लेना है। अग्री करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन होता है I agree, तो आपको I agree पे क्लिक करना है। जिसे आप I agree पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। देन कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, enter the confirmation code to confirm your account, enter the five digit code we send to Gmail. तो आपके इस जीमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगा facebook टीम की तरफ से, तो आपको इस जीमेल आईडी को ओपन करना है, चेक कर लेना है। तो यहाँ पे लोग तो नोटिफिकेशन आ चुका है facebook की तरफ से। अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं आता है तो आपको क्या करना है, जीमेल एप्लीकेशन को ओपन करना है। जीमेल ऐप को ओपन करने के बाद आपको टॉप पे यहाँ पे थ्री लाइन वाला ऑप्शन मिलता है, आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है। जिसे आप थ्री लाइन पे क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा ऑल इनबॉक्स, तो आपको ऑल इनबॉक्स पे क्लिक करना है। जिसे आप ऑल इनबॉक्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका वो जो मेल है यहाँ पे शो कर जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो मेरा मेल आ चुका है facebook की तरफ से, ठीक है। तो आपको इस मेल को ओपन करना है। जिसे आप मेल को ओपन करोगे तो यहाँ पे आपका कंफर्मेशन कोड देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो टॉप पे यहाँ पे शो कर रहा है कंफर्मेशन कोड, ठीक है, थ्री जीरो फाइव सिक्स फोर। तो आपका जो आया होगा उसको एंटर कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इसको कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के लिए आपको नीचे की तरफ आना है, यहाँ पे मैं कॉपी करता हूँ, सिलेक्ट ऑल। कॉपी कर देने के बाद यहाँ पे आपको अपना कंफर्मेशन कोड को पेस्ट कर देना है या फिर एंटर कर लेना है। देन आपके सामने एक ऑप्शन आता है नेक्स्ट, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जिसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। देन आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा ऐड प्रोफाइल पिक्चर। अगर आप चाहें तो यहाँ से प्रोफाइल पिक्चर को ऐड कर सकते हो। तो ऐड करने के लिए आपको ऐड पिक्चर पे क्लिक करना है, ठीक है। जिसे आप ऐड पिक्चर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा अलाउ एसेस, तो आपको परमिशन दे देना है facebook को। इसे आप अलाउ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा अलाउ, तो आपको अलाउ पे क्लिक करना है। जिसे आप अलाउ पे क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा allow Facebook to access photos and media on your device, तो आपको अलाउ पे क्लिक करना है। जिसे आप अलाउ पे क्लिक करोगे यहाँ पे आप एक फ़ोटो को सिलेक्ट करके यहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है।
मैंने एक फ़ोटो सिलेक्ट कर दिया। सिलेक्ट कर देने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आता है डन, ठीक है। अगर आप चाहें तो यहाँ से चेंज कर सकते हो। तो चेंज करने के लिए आपको चेंज पिक्चर पे क्लिक करना है। तो मैं इस पर डन पे क्लिक करता हूँ। जैसे आप डन पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। देन आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा Facebook welcome to Facebook Jawad. Then आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा turn on contact uploading to find friend faster. तो ये बोला कि अगर आप कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन को टर्न ऑन कर दोगे तो आपके कॉन्टैक्ट में जितने भी फ्रेंड है उनके पास नोटिफिकेशन जाएगा कि आपने facebook ज्वाइन किया है। तो आपको टर्न ऑन पे क्लिक करना है या फिर नॉट नाउ पे क्लिक कर सकती हो। तो अभी मैं फिलहाल टर्न ऑन पे क्लिक करता हूँ। जिसे आप टर्न ऑन पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा। देन आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा ऐड योर फ्रेंड। तो यहाँ पे आपको कुछ फ्रेंड शो करेगा, तो आपको उनको ऐड कर लेना है, ऐड फाइव फ्रेंड्स। तो अगर आप इनको जानते हो तो आप ऐड कर सकते हो, नहीं तो आप स्किप कर सकते हो। तो स्किप करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है नीचे की तरफ स्किप, तो आपको स्किप पे क्लिक करना है। जिसे आप स्किप पे क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा do you want to skip this step और ऐड फाइव फ्रेंड्स नाउ। तो आपको स्किप पे क्लिक करना है। जिसे आप स्किप पे क्लिक करोगे पेज लोड होगा, आपको थोड़ा सा वेट करना है। सो फ्रेंड, इसी तरीके से आप facebook पे न्यू अकाउंट को बना सकते हो, क्रिएट कर सकते हो 2024 में। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।